हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Canada spouse open work permit के बारे में। जैसे आप सभी को पता है कि Canada spouse open work permit को लेकर एक बड़ी अपडेट आई हुई है। अभी under graduate diploma, under graduate certificate, bachelor degree, PG diploma, PG certificate वाले बच्चे जिनके पास ये सारे प्रोग्राम होंगे वो अपने स्पाउस को साथ नहीं लेके जा पाएंगे, जहां Canada पहुंचने के बाद भी अपने स्पाउस को इनवाइट नहीं कर पाएंगे जब तक वो study visa पे रहेंगे, study परमिट पे रहेंगे। जब वो अपनी study कंप्लीट करेंगे, वर्क परमिट पे जाएंगे, तब जाकर वो अपने स्पाउस को बुला सकते हैं। अभी जो बड़ा क्वेश्चन है ना बच्चों के माइंड में, जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है कि इसका deadline क्या है, कब तक हम अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक ये सिर्फ अनाउंस हुआ है, इंप्लीमेंट नहीं हुआ। कब तक हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका फाइल एम्बेसी में है, वो पीपीआर की वेट कर रहे हैं, यानी कि रिजल्ट की वेट कर रहे हैं, ताकि वो अपना spouse open work permit का फाइल लॉन्च कर दे। कुछ बच्चों के पास डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं हैं, कुछ बच्चों के पास फंड्स का प्रॉब्लम चल रहा है, कुछ बच्चे ये सोच रहे हैं कि अभी हमें अप्लाई करना चाहिए, क्या होगा आने वाले समय में। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे डाउट हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ deadline के बारे में बात करूंगा कि अगर आप spouse open work permit के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए deadline क्या रहेगी। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मेरी कोशिश है कि जो भी आपके कंसर्न है, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, उन सभी को क्लियर किया जाए, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपको दी जाए, ताकि जो आपने डिसीजन लेने हैं उसको आप प्रॉपरली ले सकें। आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेंट हैं जिनके माइंड में जो क्वेश्चंस होंगे उनको इनका आंसर मिलना फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत जरूरी है। आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। सबसे पहले बात करेंगे Canada spouse open work permit को लेकर। एक नई अपडेट आई है जिसके अकॉर्डिंग जो student visa पे अभी Canada जाएगा, अगर वो अपने स्पाउस को साथ लेके जाना चाह रहा है तो उसको मास्टर डिग्री या पीएचडी के प्रोग्राम के साथ जाना पड़ेगा। अगर आपका ये प्रोग्राम नहीं है तो आप अपने स्पाउस को जब तक study परमिट पे रहेंगे, जब तक आपकी study कंप्लीट नहीं होगी, तब तक आप अपने स्पाउस को साथ नहीं लेके जा पाएंगे, ना ही Canada पहुंचने के बाद इनवाइट कर पाएंगे। अभी ये अनाउंस हुआ है, इंप्लीमेंट नहीं हुआ। पहला क्वेश्चन, अभी सभी स्पाउस वीज़ा की फाइल्स हैं वो लॉन्च हो रही हैं, सभी एप्लीकेंट अपने स्पाउस को बुला सकते हैं, फिर चाहे वो study परमिट पे हैं, फिर चाहे वो वर्क परमिट पे हैं, फिर चाहे उनके पास कोई भी प्रोग्राम है। पहली अपडेट अभी तक सिर्फ अनाउंस हुआ, अनाउंसमेंट हुई है, इंप्लीमेंट नहीं हुआ। अभी इसकी deadline कब है, कब तक अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की फाइल लॉन्च हुई हुई है एम्बेसी में। अभी उन बच्चों ने अपने रिजल्ट की वेट करनी है, उसके बाद रिजल्ट आएगा, फिर फाइल लगानी है। कब तक ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरे वो बच्चे हैं जो study visa के साथ अपनी फाइल लगाना चाहते हैं, study visa की फाइलें रोक रखी हैं एम्बेसी ने जब तक अटेस्टेशन नहीं मिलेगा। अभी उनके पास क्या काम है, दोनों के बारे में बात करेंगे। पहले वो बच्चे जो deadline को जानना चाहते हैं, देखिए इसकी कोई deadline अभी तक अनाउंस नहीं हुई। ऐसा भी हो सकता है कि आज ही बंद कर दें, ऐसा भी हो सकता है एक वीक मिल जाए, ऐसा भी हो सकता है एक मंथ मिल जाए, ऐसा भी हो सकता है कि दो मंथ तीन मंथ भी इसको निकल जाए।
तो पहले तो डरने की ज़रूरत नहीं, अभी तक कोई deadline अनाउंस नहीं हुई, कब होगी, कितना समय मिलेगा, या इमीडिएट हो जाएगी जैसे study visa के साथ हुआ है, ये भी कंफर्म नहीं है। मगर आप सभी के लिए हमारी रिकमेंडेशन ये है कि जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लीजिए, जितना जल्दी होता है उतना जल्दी अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि ये बड़ी अपडेट है। इसके बाद बहुत सारे बच्चे स्ट्रगल करेंगे जो study visa पे जाएंगे, जो मैरिड हैं, या मैरिज करवाकर अपने स्पाउस को साथ लेके जाना चाहते हैं, उनके पास फिर कोई रास्ता नहीं होगा जब तक आपकी study कंप्लीट नहीं होगी। इस चीज़ को माइंड में रख लीजिए। अभी जो दूसरा क्वेश्चन था कि जो बच्चे अभी study visa के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जब तक अटेस्टेशन सर्टिफिकेट नहीं आएगा तब तक आपका study visa का फाइल नहीं लगेगा। जब आपको अटेस्टेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा उससे पहले आपको अपना ऑफर लेटर, अपना फीस, अपना एलओए, अपना जीआईसी सब कुछ रेडी करके रख लेना चाहिए। उसके बाद जब आपको अटेस्टेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा तो आप अपने study visa के साथ ही अपने स्पाउस की फाइल को साथ लगा देना। ये दूसरा सोल्यूशन है उन बच्चों के लिए जो study visa के लिए अभी तक जिन्होंने अप्लाई नहीं किया, क्योंकि जब तक आपके स्पाउस की फाइल नहीं जाएगी जो study परमिट के लिए जा रही है, तब तक आपके spouse open work permit की फाइल नहीं जा सकती, आप eligible नहीं है। अभी eligibility कैसे बनेगी? तीन तरह से eligibility बनती है। पहला, आप अपने study visa की फाइल लगा रहे हैं स्पाउस की, साथ में स्पाउस की फाइल लगा सकते हैं spouse open work permit के लिए। आप अपने स्पाउस की study visa के लिए फाइल लगा चुके हैं, उसका रिजल्ट उसको मिल चुका है, अभी तक travel नहीं किया तो भी आप eligible हैं। आपके स्पाउस ने Canada study visa मिल चुका है, travel कर चुके हैं, वो Canada में है study परमिट पे, वो भी अभी बुला सकते हैं। यानी कि अभी तीनों कैटेगरी के बच्चे अपने स्पाउस को बुला सकते हैं। अभी तक कोई deadline नहीं है, माइंड पे प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। बस सिर्फ काम क्या करना है कि जल्दी से जल्दी अप्लाई करिए, जल्दी से जल्दी डॉक्यूमेंट्स रेडी करिए। नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर कर अपनी चेकलिस्ट ले लीजिए, प्रोसेस स्टार्ट करवा दीजिए। अगर कोई एक डॉक्यूमेंट पेंडिंग है, जैसे पीपीआर पेंडिंग है, बच्चे का रिजल्ट नहीं आ रहा, तो वो बच्चे क्या कर रहे हैं कि अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करवा रहे हैं, फाइल रेडी करवा रहे हैं। जैसे ही पीपीआर आई, आज पीपीआर आई और उसी टाइम उनकी फाइल लॉन्च होगी, यानी कि वो टाइम सेव कर रहे हैं। किसी भी दिन अपडेट आ सकते हैं, किसी भी दिन ये प्रोसेस बंद हो सकता है। उसके बाद फिर बैठकर पछताने की जरूरत नहीं है। आज जो स्टेप लेना है उस पर फोकस करिए। कल को क्या होगा वो आपके हाथ में नहीं है, जो आपके हाथ में है उसको आप करिए। जो आपके हाथ में नहीं रहती ना चीज़ें, उस पर सोचने की जरूरत नहीं होती, वो तो ऑटोमेटिक होंगी होंगी, वो तो immigration मिनिस्टर ने सोचना है कि क्या करना है। हमारे हाथ में क्या है कि अभी हमें टाइम मिला है, हम अभी भी लकी हैं। जो आने वाले समय में बच्चे जाएंगे उनके लिए तो प्रॉब्लम खड़ी है आज भी, वो तो कुछ भी नहीं कर सकते। जिन्होंने भी पास आउट होना है 2024 में, वो तो अभी बच्चे कुछ भी नहीं कर सकते, मगर आप तो कर सकते हैं ना। आपको वही करना चाहिए जो आप कर सकते हैं। अभी तक जस्ट अनाउंसमेंट है, आपको टाइम दिया गया है।
आपको टाइम दिया गया है, आपको रिलैक्सेशन टाइम का बेनिफिट लेना चाहिए, जल्दी से जल्दी फाइल लॉन्च करना चाहिए। एक चीज़ और बता देता हूँ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में अप्लाई करना है आपने। हमारी कंपनी आपका पूरा प्रोसेस जस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में करवा कर देगी। मार्केट में यही spouse open work permit एक एक डेढ़ डेढ़ लाख दो दो लाख तक जा रहा है। और मैं सभी को बताना चाहता हूं कि जितने भी बच्चे हैं, आपको यही डराया जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, अनाउंसमेंट नहीं हुआ deadline का, कहीं पर कुछ नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है। क्योंकि जब आप डरेंगे नहीं ना तो ज़्यादा पैसा नहीं देंगे। और उन कंसल्टेंट का काम क्या है कि आपको डराना है, जितना डराएंगे उतना ज़्यादा आप पैसा देंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ये कर देंगे वो कर देंगे। एक एक डेढ़ डेढ़ लाख रुपया एक spouse open work permit की एप्लीकेशन के लिए लिया जा रहा है। जस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको अप्लाई करवाना है, किसी को एक सिंगल पेनी नहीं देनी। अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से कम कोई करता है किसी से करवा लीजिए, अगर इससे ज़्यादा कोई डिमांड करता है तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर देना। विद इन टू डेज आपकी फाइल एम्बेसी में होगी, विद इन टू डेज। जिस दिन आपने डॉक्यूमेंट पूरे कर दिए उसी दिन आपकी फाइल विद इन टू डेज सब कुछ ए टू जेड हमारी कंपनी करेगी, आपने कुछ नहीं करना। जो भी होगा सब कुछ ट्रांसपेरेंट होगा, फाइल आपके साथ शेयर की जाएगी, आपको दिखाई जाएगी, हर एक स्टेप पे आपसे आपके साथ जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर की जाएगी। जिस दिन अप्लाई हो जाएगा उसके बाद अगर आप जीसी की अकाउंट का लॉगिन आईडी पासवर्ड लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। आपकी ईमेल आईडी लगेगी, आपका ही फ़ोन नंबर लगेगा, ताकि जो सारे नोटिफिकेशन आपको आए। हमारी कोई भी ऐसी सिस्टम नहीं है जिसमें हमारे जो क्लाइंट है उसको कोई ट्रांसपेरेंसी ना हो। आप जितने भी बच्चे हमने हमने आपने देखे हमारे सभी का एक ही सिस्टम रहता है कि बहुत ट्रांसपेरेंट सिस्टम है। तो जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं जस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका जो टोटल कॉस्ट आएगा और तीन सौ चालीस डॉलर आपकी प्रोसेस एम्बेसी फीस और बायोमेट्रिक फीस, मतलब चालीस पैंतालीस हज़ार में आपका पूरा का पूरा सिस्टम अपडेट हो जाएगा। इससे ज़्यादा आपको फंड्स की ज़रूरत नहीं है। With embassy, with biometric, with processing fees चालीस पैंतालीस हज़ार में आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ बहुत बड़े ये वीडियो आपके काम आएगी। जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करिए। जैसे ही कुछ डॉक्यूमेंट्स आता है हम उसी के साथ आपकी फ़ाइल को प्रोसेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगेगी। आप हमें सपोर्ट ज़रूर करेंगे, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जो बच्चे आपके नोन में हैं, जो आपको जानते हैं, जो फॉरेन कंट्री में study visa, spouse open work permit अपने पेरेंट्स को visitor visa के लिए बुलाना चाहते हैं, उनको हमारा नंबर शेयर कीजिए, हमारा रेफरेंस दीजिए। आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। देखिए अच्छी चीज़ें बहुत कम वायरल होती हैं, बुरी चीज़ें बहुत ज़्यादा वायरल होती हैं। तो मेरी कोशिश है मैं आपको लाइव आकर, मैं आपको वीडियो पे आकर अपने प्राइस बताता हूँ, अपना सिस्टम बताता हूँ, कोई हिडन चार्जेस नहीं है। आप कोई भी पर्सन हमें कॉल करे किसी भी टाइम, हमारे किसी भी टीम मेंबर से आपकी बात होगी तो जो इन्फॉर्मेशन मैंने अभी आपको दी है सेम इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिलेगी। ऐसा नहीं कि जहाँ पर आपको कुछ कहा जा रहा है वहाँ पर आने के बाद आपके प्राइस चेंज हो गया, आपका जे हो गया।
कुछ भी हिडन चार्जेस नहीं है। आप इंडिया से किसी भी कंट्री में हैं, कहीं से भी हमारे से प्रोसेस करवा सकते हैं। पूरा प्रोसेस ऑनलाइन है, कहीं पर भी आपको सिंगल विजिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पूरा प्रोसेस ऑनलाइन है। और जो बच्चे मेरे साथ मिलना चाहते हैं, मेरी बहुत कम पॉसिबिलिटी है क्योंकि इस समय हमारे पर फाइलिंग का बहुत प्रेशर है। जो बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, हमारा पूरा फोकस फाइलिंग पे चल रहा है कि जो बच्चे सवा सौ से प्लस फाइल है हमारे पास, जिनका हमने प्रोसेस करना है, जल्दी से जल्दी लॉन्च करनी है फाइल्स, और बहुत सारे बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, तो फाइलिंग पे है। आपने मेरे से बात करनी है, कॉलिंग कॉल पे आप आ, हमारे टीम से बात कर लीजिए, वो बात करवा देंगे। लाइव मैं आपको मीटिंग का लिंक शेयर करवा दूंगा, आप लाइव मेरे से बात कर लीजिए। कोशिश करिए पंद्रह से बीस दिन हमें दीजिए, जब तक ये अपडेट चल रही है उस समय तक आप प्लीज़ जो भी बच्चे हैं मिलने की बात मेरे से प्लीज़ कोशिश करें कि ना करें। जो भी प्रोसेस है आपका कॉल पे हो जाएगा, लाइव कॉल ले लेंगे। मीनिंग इस समय थोड़ा फाइलिंग पे जो हमारा प्रेशर है, और फाइलिंग के कारण मैं चाहता हूं कि हम उन बच्चों को जो सर्व कर पाएँ जिन्होंने हमारे पे ट्रस्ट किया है, हमारे साथ फाइलिंग कर रहे हैं। Thank you so much इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।